नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल रिव्यू बाजार में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं देदे-प्यारदे फिल्म के नौ दिनों के टोटल बोक्स अफिस कालेक्षन के बारे में और जानने वाले हैं दोस्तों कि इस फिल्म ने Worldwide Box Office पर अभी तक कितने करोड की कमाई कर ली है और इस फिल्म को हिट होने के लिए अभी और कितने करोड की कमाई करनी होगी तो चले दोस्तों शुरुआत करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सुपरिश्टार अजे देवण सर की फिल्म देदे प्यार दे जिसके लीड में आपको अजे देवण सर के साथ नजर आई है रकुल प्रीस सिंग वही दोस्तों उनका साथ दिया है तबू ने बॉक्स ओफिस पर दोस्तों इस फिल्म को लगा गया था 17 मई को और दोस्तों इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ओफिस पर अपने पहले दिन कमाय थे 10 करोड 41 लाख रुपे जी हा दोस्तो वेसे तो अजय देवगन सर की फिल्मों के लिए ये पहले दिन की कमाई काफी कम रही थी लेकिन दोस्तो इस फिल्म को जैसे जैसे काफी अच्छे रिव्यूस मिलने लगे इस फिल्म के कलेक्शन्स में काफी अच्छे ग्रोथ देखने को मिली और इस फिल्म ने अपने second day में कमाए थे 13 करोड 49 लाख रुपे बताया है दोस्टों कि इस फिल्म ने अपने first week में कमाए है 38 करोड 54 लाख रुपे वहीं अपने first week में भी इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा होल्ड रखा था और इस फिल्म का फर्स्ट वीक का टोटल बॉक्स अफिस कलेक्शन रहा है 61 करोड पांच लाक रुपे दोस्तो इस फिल्म ने ओवर्सिस से कमाई अपने फर्स्ट वीक में 11 करोड रुपे वही ओल इंडिया ग्रोस पर ये फिल्म कमा चुकी थी 22 करोड रुपे इस हिसाब से दोस्तो इस फिल्म का जो फर्स्ट वीक का टोटल बॉक्स अफिस कलेक्शन था वह ओचुका था लगबग 83 करोड रुपे का बजट है दोस्तो इस फिल्म का लगबग 75 करोड रुपे का इस हिसाथ सबसे दोस्तो इस film को Indian box office पर hit होने के लिए लगबग 90-95 करोड रुपे की कमाई करनी है तो दोस्तो बात कर लेतें इस film के 8 वे दिन की तो दोस्तो 8 वे दिन भी इस film ने काफ़ अच्छा होल्ड किया है और नई फिल्में रिलिज होने के बाद भी ये फिल्म काफी अच्छी कमाई कर रही है और दोस्तो इस फिल्म ने अपने 8 वे दिन कमा है लगबक 3.5 करोड रुपे जो कि एक काफी अच्छा कलेक्शन है वही दोस्तो आज के कलेक्शन में भी काफी अच्छी ग्रोध देखने को मिल रही है और ये फिल्म आज अपने 9 दिन लगबक 4.5 करोड रुपे की कमाई कर रही है इसे के साथ दोस्तो इस फिल्म का जो टोटल बॉक्स अफिस कलेक्शन है वह चुका होगा अपने 9 दिनों का 70 करोड रुपे और दोस्तो इस फिल्म को अब 20 करोड रुपे और चाहिए और ये फिल्म इडियन बॉक्स अफिस पर हो चुकी होगी हिट तो दोस्तो आपको क्या लगता है क्या आजय देवगन सर की ये फिल्म बॉक्स आफिस पर हिट हो पाई गया नहीं आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताईएगा